सभी को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। आज इस महान राष्ट्रीय पर्व के अवसर पर मैं अपने विचार एक कविता के माध्यम से आप तक पहुंचाना चाहती हूँ, जो कुछ ऐसे है। कौन कहता है मिल गई आज़ादी बिना खड़ग के बिना ढाल के? कौन कहता है मिल गई आज़ादी बिना खड़ग के बिना ढाल के? यह प्रतिफल है असीम बलिदानों का, यह प्रतिफल है असीम बलिदानों का, इसे रखना संभाल के, इसे रखना संभाल के। आज़ादी की जंग में न जाने कितनी माओं ने बेटे खोए थे। आज़ादी की जंग में न जाने कितनी माओं ने बेटे खोए थे। न जाने कितनों के सहारे, न जाने कितनों के सहारे मृत्युशैया पर सोए थे। न जाने कितनों के सहारे मृत्युशैया पर सोए थे। सन सत्तावन में जो चिंगारी मंगल पांडे ने सुलगाई थी, सन सत्तावन में जो चिंगारी मंगल पांडे ने सुलगाई थी, स्वतंत्रता सेनानियों ने उसे अपने प्राणों की आहुति से भड़काई थी। स्वतंत्रता सेनानियों ने उसे अपने प्राणों की आहुति से भड़काई थी। झांसी की रानी जैसी वीरांगनाओं ने भी, झांसी की रानी जैसी वीरांगनाओं ने भी अपनी बलि चढ़ाई थी। आज़ादी ना मिली परंतु अंग्रेजी सत्ता तो लड़खड़ाई थी। आज़ादी ना मिली परंतु अंग्रेजी सत्ता तो लड़खड़ाई थी। कौन कहता है मिल गई आज़ादी बिना खड़ग के बिना ढाल के, यह प्रतिफल है असीम बलिदानों का, इसे रखना संभाल के, इसे रखना संभाल के। कैसे जलियांवाला बाग में निर्दोषों ने जान गंवाई होगी, कैसे जलियांवाला बाग में निर्दोषों ने जान गंवाई होगी, किस पीड़ा के साथ, किस पीड़ा के साथ लाला राय ने अंग्रेज़ों की लाठियाँ खाई होंगी, किस पीड़ा के साथ लाला राय ने अंग्रेज़ों की लाठियाँ खाई होंगी। भारत माँ भी अपनी कोख पर गर्व से फूली नहीं समाई होगी, भारत माँ भी अपनी कोख पर गर्व से फूली नहीं समाई होगी, जब उसके तीन सपूतों ने हंसकर फांसी गले लगाई होगी, जब उसके तीन सपूतों ने हंसकर फांसी गले लगाई होगी। उस शहादत के दिन तो, उस शहादत के दिन तो अंग्रेज़ी रूह भी शर्माई होगी, उस शहादत के दिन तो अंग्रेज़ी रूह भी शर्माई होगी, पर क्या दिल्ली समझौते में उनकी कोई याद ना आई होगी। कौन कहता है मिल गई आज़ादी बिना खड़ग के बिना ढाल के, यह प्रतिफल है असीम बलिदानों का, इसे रखना संभाल के, इसे रखना संभाल के।
आज़ादी के दीवानों में आज़ाद का था निराला अंदाज़। आज़ादी के दीवानों में आज़ाद का निराला था अंदाज़। खुद को गोली मार ली ताकि आज़ादी पर ना आए आँच। खुद को गोली मार ली ताकि आज़ादी पर ना आए आँच। वीर शहीदों के बलिदानों को, वीर शहीदों के बलिदानों को हरगिज़ भुला नहीं सकते, अपने देश की आज़ादी को सस्ता बता नहीं सकते। वीर शहीदों के बलिदानों को हरगिज़ भुला नहीं सकते, अपने देश की आज़ादी को सस्ता बता नहीं सकते। कौन कहता है मिल गई आज़ादी बिना खड़ग के, बिना ढाल के। यह प्रतिफल है असीम बलिदानों का, इसे रखना संभाल के, इसे रखना संभाल के। आज़ादी की रक्षा में आज भी सैनिक जान गंवाते हैं। आज़ादी की रक्षा में आज भी सैनिक जान गंवाते हैं, इस मिट्टी का कर्ज़ चुकाकर अपना फ़र्ज़ निभाते हैं। क्या ये देश उन्हीं का है? क्या ये देश उन्हीं का है जो सीमा पर तैनात खड़े? क्या ये देश उन्हीं का है जो सीमा पर तैनात खड़े? देश की रक्षा की खातिर दुश्मन से दिन रात लड़े। देश की रक्षा की खातिर दुश्मन से दिन रात लड़े। देश के स्वाभिमान की खातिर हम सबको लड़ना होगा। देश के स्वाभिमान की खातिर हम सबको लड़ना होगा। देश बड़ा या स्वार्थ बड़ा, इस पर चिंतन करना होगा। देश बड़ा या स्वार्थ बड़ा, इस पर चिंतन करना होगा। जय हिंद, जय भारत।